नमस्कार दोस्तों, आव सी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं सिंगल करर का एक बहुत खुबसूरत डिजाइन लाए हूँ जिसे आप जर्ण स्वेटर में, लेडिस कारडिगन में, बच्चों के स्वेटर में चाहे किसी भी मंचाय प्रोजेक्ट में बनाएंगे, ये सब में बहुत अच्छा लएगा और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है इसे बनाने के लिए हमें छे के मल्टिपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्टा है ऐसे छे-छे फंदे गिने, तो लास्ट में दो फंदा आना चाहिए एज के लिए तो मैंने बीस फंदे डाले हुए है पॉडर बनाने के बाद ये डिजाइन का पहला लाइन है और सामने से तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे अब उनको ऐसे अपनी तरफ करेंगे, देखिए हमने उनके नीचे ऐसे उनको पकड़ा उनके नीचे ऐसे अंगुठा लगाया और इस दोनों सिरे को देखिए लूप बनाके इस सलाई के नीचे ऐसे दोनों सिरे आ गया अब हम दो फंदा उल्टा बनेंगे और इसको दोसे सिरे को ऐसे खिच देंगे फिर हम लूप बनाएंगे, सलाई के नीचे दोनों सिरे को लेंगे दो फंदा उल्टा बनाएंगे, ऐसे खिच के देखेंगे जो सिरा खिचने पे खिचता ना हो देखे, ये ऐसे खिचने पे खिच जा रहा यानि इधर की तरफ से हमें बुनाई नहीं करना है बलकि जो सिरा खिचने पर खिचता ना हो उससे हमें दो फंदे उल्टा बनना है और अब दूसरे सिरे को पकड़ के ऐसे खिच लेना है अब फिर लूप बनाएंगे सलाई के अंदर ऐसे ले लेंगे और दो फंदो को उल्टा बनाएंगे दूसरे सिरे को ऐसे खिच लेंगे तो हमने छे फंदे इस तरह बना लिए अब छे फंदा हम सीधा बनेंगे दो, तीन, चार, पाँच, छे अब फिर हम लूप बनाएंगे दो फंदो को उल्टा बनेंगे और दूसरे सिरे को खिश देंगे लूप बनाएंगे दोनों सिरे को सलाई के अंदर ऐसे ले लेंगे दो फंदा उल्टा बुनेंगे जो सिरा न खिशता हो उससे दो फंदा उल्टा बुनेंगे दूसरे सिरे को ऐसे पकड़ के खिश देंगे फिर लूप बनाएंगे और दो फंदा उल्टा बनेंगे तो हमने दो दो फंदा करके इधर छे फंदे बनाया छे फंदे का डिजाइन बनाया, पहला फंदा स्लिप किया छे फंदे का डिजाइन बनाया, दो दो फंदो का लूप लेके 6 फंदे का डिजाइन बनाया 6 फंदा सीधा बुना फिर 6 फंदे का डिजाइन और लास्ट फंदा एज स्टीच है इसे हम सीधा बुन लेंगे और रॉंग साइड से सभी फंदे उल्टे अब ये हमारा तीसरा लाइन है और सामने से तो पहला फंदा स्लिप करेंगे एक लूप बनाएंगे दोनों सीरे को सलाई के अंदर रखेंगे और ना खिचने वाले सीरे से दो फंदा उल्टा अब इसे खिच लेंगे फिर एक लूप बनाएंगे सलाई के अंदर ऐसे दोनु सिरे को लेंगे दो फंदा उल्टा बुनेंगे और दूसरे सिरे को ऐसे खिच लेंगे एक लूप बनाएंगे तोनु सिरे सलाई के अंदर लेंगे दो फंदा ना खिचने वाले तरफ से दो फंदा उल्टा बुनेंगे उसके बाद जो दूसरी तर दागा है उसको ऐसे खीचेंगे तो हमने ऐसे छे फंदों का डिजाइन बना लिया अब छे फंदा हम सीधा बुनेंगे अब फिर हम लूप बनाएंगे दोनों सीधों को सलाई के अंदर करेंगे ना खिचने वाले सीधे से दो फंदा उल्टा बुनेंगे दूसरे सीधे को पकड़के खिच लेंगे यानि अब हम लगातार छे फंदों में डिजाइन बनाएंगे तो छे फंदों पे हमने डिजाइन बनाया लास्ट फंदा एजिस्टीच है इसे सीधा बुनेंगे और रॉंग साइट से सबी फंदे उल्टे तो हमारा ये चौथा लाइन कम्प्लीट हो रहा है पाच्वा लाइन और सामने से पहला फंदा स्लिप करेंगे फिर इन छे फंदों पे हम डिजाइन बनाएंगे यानि पहला तीसरा और पाच्वा लाइन हमारा सेम रहेगा डिजाइन के ऊपर हमें डिजाइन बनाना है और जो छे फंदा हमने सीधा बुना है उसके उपर हमें सीधा बुना है याने छे फंदे का डिजाइन फिर छे फंदा सीधा फिर छे फंदे का डिजाइन अब फिर यहाँ पे छे फंदे डिजाइन क्या गया है तो इसके उपर हमें वापस डिजाइन बनाना है तो पहला तीसरा और पाच्वा लाइन हमारा एक जैसा बनेगा यानि तीसरे लाइन में भी हम पहले लाइन को दूर आएंगे और पाच्वे लाइन में भी हम पहले लाइन को ही दूर आएंगे और रॉंग साइट से सबी फंदे उल्टे सातवा लाइन और सामने से अबकी हम थोड़ा चेंज करेंगे पहले फंदे को स्लिप करेंगे और फिर छे फंदे को हम सीधा बनेंगे तो ये टोटल सात फंदे हो गए अब इन छे फंदों पर जिसे हमने सीधा बना था अब हमें इन पर डिजाइन बनाना है तो लूप लेंगे दोनों सिरे को सलाई के अंदर करेंगे और ना खिछने वाले सिरे से दो फंदा उल्टा बनेंगे दूसरे सिरे को खिछेंगे फिर एक लूप लेंगे ना खिछने वाले सिरे से दो फंदा उल्टा और दूसरे सिरे को खिछ लेंगे इसी तरह हम पास्वे और छटे फंदे को भी इसी तरह बुन लेंगे और अब साथ फंदे बचे हैं तो इन्हें हम सीधा बुनेंगे यानि डिजाइन के ऊपर हमें प्लेन बुनना है साथवे लाइन में डिजाइन के ऊपर हमें प्लेन बुनना है और जहां प्लेन बुना गया है वहां पे हमें डिजाइन बनाना है यहां देखिए यहां डिजाइन बना है तो इसके ऊपर हमें सीधा बुनना है और यहां सीधा रो को दो जाएंगे यानि की पहला फंदा स्लिप करेंगे फिर छे फंदा सीधा बुनेंगे फिर छे फंदे पे डिजाइन बनाएंगे लूप लेंगे दो फंदा उल्टा बुनेंगे दूसरे सिरे को खिच देंगे फिर लूप लेंगे दोनों सिरे सलाई के अंदर कर लेंगे ना खिचने वाले सिरे से दो फंदा उल्टा फिर दूसरे सिरे को खिच देंगे फिर लूप बनाएंगे ना खिचने वाले सिरे से हम दो फंदा उल्टा बुनेंगे और फिर दूसरे सीरे को ऐसे खिच देंगे अब लास्ट में साथ फंदा बचा है जिसे हम सीधा बुनेंगे और रॉंग साइट से सब भी फंदे उल्टे इक्जारमे लाइन में हम अपने सात्वे लाइन को ही दोराएंगे याने की साथ फंदा सीधा बनेंगे फिर छे फंदे पे हम डिजाइन बनाएंगे और फिर लास्ट में साथ फंदा उसको हम सीधा बनेंगे और रॉंग साइट से सबी फंदे उल्टे एक ये फ्रेंट्स बारा लाइन का ये रिपीटेड डिजाइन है और इनी बारा लाइनों को दो राने से ये खुबसूरत सा पैटरन बनता चला जाता है देखिए कितने सुन्दर सुन्दर चक बने हुए है ये आपके पूरे स्वेटर की खुबसूरती को बढ़ा देंगे सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा तो फ्रेंस डिजाइन आपके सामने है आशा है आपको पसंदाया होगा तो यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब थैंक्स फर वाचिंग